आप सभी कुराधे राते दोस्तों आए आज हम चार से पांच नंबर के कान्हाजी का यह प्यारा सा जूती बनाएंगे तो फिर चलिए हम बनाना सुरू करते हैं इसे हम दूसरे कलर से बनाएंगे बनाते हुए आप लोगों को निकलाएंगे चलिए फिर बनाना सुरू करते ह इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले चेन ले लेंगे यहां पर देखे चेन की संख्या होगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, एक, ग्यारह, बारह, तेरह, चोदह, पंदरह, शोलह, शत्रह, और एक, अठारह अठारह चेन लेने के बाद बल लेंगे, बल लेकर ठीक, दूसरे चेन पर हुक को डालेंगे और तीन का एक करते हुए हम बुनेंगे एक, एक बार बुने अभी हम, यह रहा दो, यह रहा तीन, और यह रहा चार, पाँच, छे, और यह रहा साथ तो देखिए, साथ बार हम यहाँ पर बुन लिए, अब साथ बार बुनने के बाद हमें क्या करना है देखिए, इस चेन पर, यानि अगली चेन पर, आठावा चेन पर मुख को डालेंगे और दो का एक करेंगे देखिए, अब हमारे पास यहाँ दो है, फिर से बल लेंगे, अगला चेन पर डालेंगे, यानि नौमा चेन पर और दो का एक करेंगे फिर से अगला यानि दसमा चेन पर डालेंगे और दो का एक करेंगे अब हमारे पास चार चेन हो गया हुक पे, अब इन चारों को हम एक साथ बंद कर देंगे फिर से बल लेंगे और फिर से आगे हम बुनना सुरू करेंगे तीन का एक करते हुए, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये रहा, छे, और एक, साथ, तो साथ हम इस तरफ भी बुने हुए थे, देखिए, साथ हम इस तरफ भी बुने थे, और बीच में तीन बुने, फिर बीच इस तरफ हम साथ बुन लिए, अब एक चेन लेंगे, दो चेन लेंगे, पलट लेंगे, पलटने के बाद बल लेंगे, और फिर हम छे चेन पे बुनेंगे, तीन का एक, एक, दो, तीन, चार, पांच छे हमें बुनना है पिछले बार संख्या 7 रहा था इस बार संख्या 6 रहेगा यह रहा छे देखिए अब फिर से बन लेगे अब तीन चेन पे हमें तीन चेन पे एक, दो, तीन, तीन पे हमें इसी तरह बुनना है, देखें यह रहा दो, पांच हम लेते हैं, पांच लेंगे हम, देखें, अब बीच का यह हो गया आपको, एक, यह हो गया दो, और यह हो गया तीन, तो इस तरह से हम चली भी बुन लेते हैं, इसे, एक, यह रह स्थाइब यह रहा तीन अब हम सब्यागुआ से यहां से एक Cathاط बना हैं तो पुण लेंगे तो फिर यहां पर दो को बच्नटेव यहां अ transferring तीन, पांच हो गया पांच, अब एक चेंड लेंगे पलट लेंगे, पलटने के बाद फिर देखिए हमें क्या करना है, बल नहीं लेना है, बिना बल लिये हुए इस तरह से एक बुनेंगे, फिर से दो बुनेंगे, यानि कि अब हमें घटाना नहीं है, बिल्कुल इसी तरह प्लेन भुनते चले जाना है प्रते एक चेन में से देखिए यह हो गया एक फिर से अगली चेन पर हुक को डाल कर दो का एक करेंगे फिर से अगली चेन पर हुक को डालेंगे दो का एक करेंगे फिर से अगली चेन पर इस तरह हम इस लाइन को कम्प्लीट कर लेते हैं फिर हम को यहाँ पर कट कर लेंगे देखिए हमारा यहाँ पर लास्ट चला आता है इसे बुन लिए अब एक चैन ले लिए अब उन कट करेंगे अब इसके बाद इस पर हम दूसरे कलर से आउट लाइन डालेंगे यह हम हटा लेंगे सबसे पहले एक नोट लगाएंगे उल्टा सीधा आप देख लें जो सीधा लगता है यह उल्टा है यह सीधा है तो हम सीधा तरब से ही नोट लगाते हैं क्योंकि यह हमारा लाश्ट लाइन चल रहा है अभी तो इस तरह से देखिए हाप हम जोड लिए जोडने के बाद बल लगे बल लेने के बाद तीन का एकरते हुए हम बुनेंगे इस लाइन में पूरे जितना भीiffs हमारे पास बच हो सबों में एक करते हुए हम एक लाइन बुनेंगे इस तरीके से तो यह आपका यहाप बॉर्डर का बॉर्डर हैगा टलर सबाद़ों और इस कलर से आपको ये आपका जूती हो जाएगा तो देखिए तीन का एक करते हुए हम इस लाइन को पुरा कम्प्लीट कर लेते हैं देखिए अब एक चेन ले लेते हैं इस तरह से अगर आपके पास उन सुई में लगा हुए नहीं है तो आप ये वाइट कलर का जो उन है इसे थोड़ा सा लंबा यहाँ पर कट कर लें ये हो गया लंबा में हम कट कर लिए हैं और इसे इस तरीके से एक बार और निकाल लेंगे अब हम यहाँ पर सुई पर इसी उन को डाल लेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा देखी इस तरह से हम डाल लिए अब इसे उल्टा करते हुए यह आपको सीधा तरफ हो गया यह हो जाएगा आपको उल्टा तो उल्टा करते हुए हम यहाँ से सिलना सुरू करेंगे ये अगर आप चाहते हैं यहाँ पर वाइट कलर को बंद कर देना तो वाइट कलर आप कर दिजो और इस तरह से हम यह बनाए उसी तरह से आप दूसरा भी इसका जोड़ा बना लें ठीक इसी तरीके से बनाएं देखिए इसे जब हम सीलेंगे यहाँ पर एक इस तरह से नोट लगाते हुए सीलेंगे इस तरह से आप कर दीजिएगा तो आपका नोट यहाँ पर लग जाएगा कलर मिलता जूलता लगाईए बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कहां पर आप सील रही हैं देखिए इस तरीके से भी हम कर सकते हैं इसे बात बराबर है अगर आपका यहाँ पर उन्चोटा हो गया है तो आप इस तरह से गुमाते चले जाएए देखिए अब यहाँ पर हम उन को कट कर देते हैं उन को कट कर देंगे एक्ष्ट्रा जो भी उन है उसे भी हम कट करेंगे आप यहाँ पर हम इसे पलट लेंगे पलटने के बाद इसका कोना निकालेंगे इस तरीके से देखिए अगर आप एक कलर का बुनिये एक कलर से सी लिएगा तो आपका यह पीछे में इस तरह से दिख रहा है नहीं दिखेगा तो यह चार से पांच नंबर के कानहाजी का जूती बनकर तयार होता है उमीद करते हैं कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा चलिए फिर मिलते अगले वीडियो में करते हैं सकता रहा होगा घूती लोगा पसमाज spar है là बन्यों in